नमस्कार दोस्तों, मैं deepak kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारे जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जो हमारे लाइव में डेली हमें विजिट करते हैं, हमें देखते हैं, उन्होंने ये रिक्वेस्ट किया है कि भैया एक ऐसा वीडियो बनाइए कि एक Intraday ट्रेडर जो कि एक बिगिनर है, stock market में आया है ट्रेड करने, वो प्रोसेस को क्या फॉलो करे, राइट। तो जैसे कि मैं अपने हर वीडियोस में, हर लाइव में एक ही वर्ड कहता हूँ, follow the process and profit अपने आप आपके पास आएगा। अगर आप प्रोसेस को फॉलो नहीं करते हो तो आप कभी भी पैसा नहीं बना पाओगे trading में। प्रोसेस को फॉलो करो, मनी को जो फॉलो करता है वो हमेशा Loss करता है। क्यों? क्योंकि हम एक ट्रेड लिए, हमारा इमोशन, हमारा माइंडसेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ समझ रहा है कि प्रॉफिट कब आएगा, प्रॉफिट कब आएगा, प्रॉफिट कब। जब हमारा ट्रेड Loss में रन करने लग जाता है, समझ रहे हो ना, हमारा ट्रेड Loss में रन करता है, हमें वो Loss से बचने का तरीका नहीं पता, हमें उस Loss को बुक करने का तरीका नहीं पता, हमें, हम नहीं सोचते हैं कि हम उस Loss को बुक कर लें, हम, हम सोचते हैं कि प्रॉफिट कैसे आ जाए, Loss जीरो हो जाए, बस मैं एग्जिट कर जाऊंगा। अरे नहीं यार, नहीं नहीं। चलिए अभी आ, ये यहाँ पर दस बारह रूल्स मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा। मुझे पता है आप बहुत बड़े ज्ञानी हो, लेकिन फिर भी अगर इस वीडियो को आप पूरे अंत तक देखते हो, कुछ ना कुछ लेके जाओगे। और आप कौन सी गलती इनमें से कॉमन है आपका, कौन सी गलती आप ज़्यादा करते हो, वो यहाँ पे आपको नीचे राइट करना है, कमेंट में बताना है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो कर लो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट कर लेना ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। आप चाहते हो हमारे साथ पर्सनली जुड़ना, हमारे साथ जुड़ के रहना लाइफ टाइम के लिए, तो हम आपको अपने प्रीमियम ग्रुप में भी ऐड कर सकते हैं। सिर्फ करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन में Angel Broking का, Alice Blue का एंड Upstox का डीमैट अकाउंट ओपनिंग का लिंक है। इन तीनों में से किसी में भी आप डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए, हमारे साथ आप जुड़ सकते हो। Angel Broking काफ़ी बढ़िया है, बहुत अच्छी अच्छी सर्विसेज दे रहा है, एल्गो trading दे रहा है, चार्टिंग बहुत अच्छा है, आप चाहो तो उनके साथ भी जुड़ सकते हो। अभी सबसे पहला और सबसे बड़ा, इसके बिना कुछ नहीं है, एक नंबर पॉइंट, मैं इसको चार्ट को साइड कर देता हूँ, चार्ट पे ही लिखूंगा। प्रेजेंटेशन खराब हो सकता है, मैं हर बार बोलता हूँ, मैं पीपीटी बनाने में, मैं प्रेजेंटेशन को सजाने में पैसा नहीं बर्बाद करता हूँ, टाइम नहीं वेस्ट करता हूँ। मैं जो चीज़ें हैं एक्चुअल चीज़ आपको पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहला भैया लर्निंग, लर्निंग नहीं है तो अर्निंग नहीं है। अब आप सोचोगे ये तो पुराना डायलॉग है यार, तो मैं बहुत पता नहीं, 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 रुकिए रुकिए रुकिए।
लर्निंग सबसे ज़रूरी है एंड लर्निंग आपके पास जब आ जाएगी ना तो आप एक चीज़ को अवॉइड करोगे जो है नो टिप्स। टिप्स के पीछे नहीं भागना है। जिस दिन आपने टिप्स के पीछे भागना छोड़ दिया, आप बिलीव कीजिए आप पैसा कमाने लग जाओगे। क्यों कमाने लग जाओगे? अगर आपने Loss भी किया ना, उस Loss से आप सीखोगे। जब आप किसी से टिप्स लेते हो, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो इंदौर वाला बंदा है, चाहे वो कोई telegram channel है, चाहे कोई Instagram चैनल है, व्हाट कुछ भी है, जब आप किसी से टिप्स लेते हो, जब उस टिप्स में आपको Loss होता है तो उस Loss से आपको कोई भी सीख नहीं मिलता है, उल्टा फ्रस्ट्रेशन आता है, गालियाँ आती हैं, मन में उस बंदे को गालियाँ देते हो कि साले ने तीन हज़ार रुपये, साले ने पाँच हज़ार रुपये, साले ने दस हज़ार रुपये लिया, लेकिन मुझे Loss करवा रहा है। आप उस Loss से कुछ भी नहीं सीखा आपने। क्यों? क्योंकि वो आपकी स्ट्रेटेजी, आपका बताया हुआ चीज़ नहीं था। अच्छा, सेकंड क्या होता है, अगर आप किसी से टिप्स लेते हो, एक स्टॉक आपने सौ रुपये में लिया, एग्जाम्पल लेते हैं, एक स्टॉक आपने सौ रुपये में लिया और वो एट्टी आ गया है, आपको उसके पीछे का लॉजिक आपने क्यों लिया नहीं पता, उसके पीछे का क्या लॉजिक है नहीं पता, वो एट्टी आ गया है लेकिन उसने स्टॉप लॉस दिया है सिक्सटी का, आप कह रहे हो नहीं नहीं अभी भी पैंसठ आ गया है, आप तब भी होल्ड किए हो। लेकिन जब वो आपकी स्ट्रेटजी रहेगी तो सौ रुपये वाला स्टॉक जब नब्बे आएगा ना, तभी आपको पता लग जाएगा कि आपकी स्ट्रेटजी शायद से गलत हो गई है, या रीज़न आपको पता लगेगा, आप स्टॉप लॉस से पहले एग्जिट करने के लिए हो गए, है ना। स्टॉप लॉस से पहले आप चाहो तो एग्जिट कर सकते हो अपने पैसों को बचा। कई कंडीशंस में ऐसे होते हैं, मैं जब ट्रेड लेता हूँ ना, ट्रेड लेने में अगर मुझे लगता है कि मेरी स्ट्रेटजी गलत आ गई या ऊपर से एक बड़ा वॉल्यूम आ गया या एक बीरिश बड़ा कैंडल बन गया, कुछ भी देखता हूँ मैं, बहुत चीज़ें देखता हूँ, या कोई पर्टिकुलर स्टॉक है, अगर हमने बैंक निफ्टी में किया है, कोई पर्टिकुलर स्टॉक है जो कि लगातार टूट रहा है या बड़े लेवल से टूट रहा है, जैसे कि एच डी एफ सी बैंक हो गया या कोटक बैंक हो गया, तो मैं अपने पोजीशन से अलग हो जाता हूँ। मेन है लर्निंग। आप हमेशा चीज़ों को सीखने में फोकस कीजिए। हमारे ग्रुप में आप जुड़े हो, हमारा कोशिश होता है कि आपको हम सिखाएं, राइट। अभी यहाँ पे तो होप आप टिप्स वगैरह के चक्कर से साइड हो गए, टिप्स में नहीं फंसोगे। सेकंड कौन सा है हमारा? सेकंड लेसन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टॉप लॉस। आप कहोगे यार ये सब क्या बता रहे हो, पता है मैं जो बताऊंगा वो अलग लेवल का होगा, ये मेरा वादा है। तो गाइज स्टॉप लॉस एक ऐसा टॉपिक है ना, अगर इसको स्ट्रेच करें, अगर इस पे हम डिटेल्ड में एक बातचीत करें तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा और हमें पता भी नहीं लगेगा। स्टॉप लॉस को अलग अलग तरीके से, स्टॉप लॉस का एक रूल आप लोगों को पता होगा कि आ, अपने Loss को मिनिमाइज करना या फिर आ, अपना सारा अकाउंट खाली नहीं करना, लेकिन इसके बहुत सारे रूल्स हैं भाई, इसके बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे बेनिफिट, बहुत सारे ड्रॉबैक है, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ। सबसे पहले सेकेंड रूल हमारा स्टॉप लॉस है। जब भी आप ट्रेड लेते हो आपके पास एक प्री डिफाइंड स्टॉप लॉस होना चाहिए। जब भी आप, आपने यहाँ पे हमने बैंक निफ्टी का ये चार्ट लगा रखा है, हमने अगर डिसाइड किया कि ये लाइन को ब्रेक करता है तो मार्केट ऊपर जाएगा, बट हमारे पास एक प्री डिफाइंड स्टॉप लॉस होना चाहिए। क्या हो सकता है ये, यहाँ पे अगर हमने ऐसा लिया कि मार्केट इसको ब्रेक करेगा तो ऊपर जाएगा, तो हमारा स्टॉप लॉस क्या हो सकता है, जो इसका रेजिस्टेंस पॉइंट था आर एस फ्लिप हो जाएगा, रेजिस्टेंस बिकॉम सपोर्ट। तो यहाँ पे ये सपोर्ट, इस सपोर्ट से थोड़ा सा देखिए स्टॉप लॉस लगाने का भी एक तरीका होता है, मैं आपको अभी वही सिखाने वाला हूँ। स्टॉप लॉस समझ लीजिए यहाँ पे आपने प्लेस, आपका स्टॉप लॉस ये बन रहा है, तो आपने बिल्कुल अगर एग्जैक्ट यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा दोगे तो आपका स्टॉप लॉस खा के स्टॉक ऊपर 101% चला जाएगा। कल हमारे साथ हुआ, मैंने स्टॉप लॉस तो वहाँ नहीं लगाया था, बट अब मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ मैं क्या हुआ कल। मैं निफ्टी लगाता हूँ, ध्यान से तो देखिए। निफ्टी में हमने ट्रेड लिया फिफ्टीन मिनट के कैंडल पे। हमारे पास क्या था, अगर इसको निफ्टी ब्रेकआउट देता है तो हम निफ्टी को बाय करेंगे, ये यहाँ पे कहीं है ना, और स्टॉप लॉस हमारा कौन सा होगा, ये होगा। तो निफ्टी यहाँ पे ब्रेकआउट देता है, ऊपर जाता है, फिर एग्जैक्ट स्टॉप लॉस को हमारे टेस्ट करता है, एकदम एग्जैक्ट यहाँ पे स्टॉप लॉस था, एग्जैक्ट स्टॉप लॉस को हमारे टेस्ट करता है और फिर बाउंस बैक ऊपर की तरफ। तो ये होता है स्टॉप लॉस। अगर अभी मैं बिल्कुल यहाँ पे स्टॉप लॉस को प्लेस करके रखता तो क्या होता, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस था, बिल्कुल यहाँ पे अगर प्लेस करके रखता तो क्या होता, मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर करता मार्केट ऊपर। तो स्टॉप लॉस जब भी लगाना होता है हमें थोड़ा सा बफर, दो पॉइंट, चार पॉइंट, पाँच पॉइंट का बफर में स्टॉप लॉस लगाना होता है। अब बहुत सारे लोग कर, कहते हैं कि भाई स्टॉप लॉस यार प्लेस कर देते हैं तो मेरा स्टॉप लॉस खा के मार्केट भाग जाता है। देखिए यहाँ पर कई तरीके हो सकते हैं, मैं इस वीडियो में रूल्स को बता रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा मैं डीपली नहीं जाऊँगा, सिर्फ रूल्स को फॉलो करना, बट कई तरीके हो सकते हैं स्टॉप लॉस के। एक सिस्टम में स्टॉप लॉस प्लेस करना, दूसरा माइंड में। हम, मैं माइंड में प्लेस करने का कोई भी तुक नहीं बताता हूँ, कोई भी नहीं बोलता हूँ माइंड में आप स्टॉप लॉस रखो। मैं सिस्टम में हमेशा प्लेस करने को कहता हूँ। क्यों? क्योंकि हमारा माइंड जो है वो यार इन्फ्लुएंस होता है, हमारा माइंड चेंज हो सकता है, इमोशंस हैं। जैसे जैसे आपके प्राइस स्टॉप लॉस के नज़दीक आएगा ना, यहाँ पे आपने नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस आपने सोच के रखा है कि नाइन्टी रुपीज़ आएगा मैं एग्जिट कर जाऊँगा। जैसे ही स्टॉक जो है 88, 87 के आसपास आएगा ना, सॉरी नाइन्टी, नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट के आसपास आएगा ना, आप क्या करोगे, नाइन्टी वन, नाइन्टी फाइव के आसपास आया, नाइन्टी फोर के आसपास आया, ना, जैसे जैसे नीचे आएगा आपका स्टॉप लॉस खिसकता चला जाएगा। आप यहाँ पर 88 कर दोगे, नहीं थोड़ा सा बड़ा कर देते स्टॉप लॉस। इससे क्या होता है कि आपका लॉस बड़ा हो जाता है। जब आपने एक स्टॉप लॉस, एक रीज़न है आपके पास, स्टॉप लॉस आपने फाइंड कर लिया है, प्लेस कर दिया है, उसके बफर में हम यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दिए तो हमारा यही स्टॉप लॉस होना चाहिए, है ना। अगर यहाँ से टेस्ट करके मार्केट बाउंस बैक भी होता तो हमें रिग्रेट नहीं करना है। स्टॉप लॉस आप यहाँ पे सिस्टम में प्लेस करके रखिए। बट बहुत सारे लोग हैं ऑप्शन बाइंग में काम करते हैं, वो सिस्टम में प्लेस करना पसंद नहीं करते हैं। तो आप क्या कर सकते हो अपने माइंड में, लेकिन एग्जैक्ट अगर आपके माइंड सेट आपके कंट्रोल में है तो एग्जैक्ट आप अपने माइंड में यहाँ पे स्टॉप लॉस रखिए। और अगर आपके स्टॉप लॉस के पास आता है फाइव मिनट का कैंडल की क्लोजिंग का वेट कीजिए। जैसे ही फाइव मिनट की कैंडल की क्लोजिंग होती है आप मार्केट से आउट।
आप देखोगे जब आप रूल्स को फॉलो करोगे, प्रोसेस को फॉलो करोगे, तो पाँच बार में से पाँच दिन है वीक में, पाँच दिन में से तीन दिन आपको हो सकता है कि आ, मार्केट आपके स्टॉप लॉस को टेस्ट किया, नीचे गया, लेकिन दो दिन वो आपके स्टॉप लॉस को टेस्ट करके ऊपर भी चला जाएगा। तो आपको पछतावा नहीं करना है मेरे भाई, रूल्स को फॉलो करते जाना है बस, आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। तो स्टॉप लॉस का ये है, स्टॉप लॉस ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप trading में आ रहे हो स्टॉप लॉस प्री डिफाइंड आपका होना चाहिए, विदाउट स्टॉप लॉस trading नहीं है। कोई भी आपको कहता है ना, समझ लो इंदौर से फ़ोन आता है, कहीं से फ़ोन आता है, भाई इसमें आ, ये सौदा लगाना, ये सौदा लगा लो, हंड्रेड परसेंट श्योर हो। आपको आप पूछते हो स्टॉप लॉस क्या है, वो कहता है भैया मैं कह रहा हूँ ना हंड्रेड परसेंट श्योर है। उसको डायरेक्ट कहो तू बाप है, तू stock market का बाप है, तू कहेगा तो हो जाएगा वो। ऐसा कुछ नहीं है यार। यहाँ पर वॉरेन बफे को भी नहीं पता है कि stock market कहाँ जाएगा, किसी को भी नहीं पता है, किसी को भी नहीं पता है, राइट। तो स्टॉप लॉस का ध्यान रखिए। सेकंड अपना रूल है स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस के बिना मार्केट में अधूरा है। थर्ड क्या हो सकता है? थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पर हम डिस्कशन करेंगे, जिसका नाम है मनी मैनेजमेंट। अब मनी मैनेजमेंट कौन सी बला है? मनी मैनेजमेंट भैया एक ऐसी बला है जो आपको प्रॉफिटेबल बनाने में मदद करेगी, आपको बड़े लॉसेस से बचाएगी। मनी मैनेजमेंट से पहले इसके लॉजिक को समझते हैं क्या है। एक ए बी सी बंदा या आप, आप क्या करते हो, एक दिन आपने बैंक निफ्टी में आज स्टार्ट किया, आपने क्या किया, दो लॉट से काम किया, आपको हंड्रेड पॉइंट मिला, आपने प्रॉफिट कमाया कितने का, फाइव थाउजेंड का। बैंक निफ्टी में फाइव थाउजेंड का आपने प्रॉफिट कमा लिया, आप तो हुए बड़े खुश, आप कह रहे मेरे से ज़्यादा चतुर कोई है ही नहीं, और दुनिया तो बेवकूफ़ है जो पा, अपने पापा को बोलोगे अरे पापा क्या काम कर रहे हो यार, दस हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की नौकरी है, देखो एक दिन में पाँच हज़ार कमाते हैं पंद्रह मिनट में। आपके अंदर जब ये प्रॉफिट आपके सिर पे चढ़ गया ना, यहाँ पे बर्बादी शुरू। अब बर्बादी का घड़ी शुरू। दूसरे दिन आप पूरे मोटिवेटेड, पूरे जोश में बैंक निफ्टी लिया, मैं तो सही होता हूँ, चार लॉट में काम कर लिया, राइट, चार लॉट में काम कर लिया, बैंक निफ्टी थोड़ा सा नीचे आया और कुछ नहीं होता, कहीं नहीं जाता यार, तीन लॉट और एवरेज कर लिया, थोड़ा और नीचे आया, दो लॉट और एवरेज कर लिया, या फिर एवरेज नहीं किया, चार लॉट में काम किया, आपका स्टॉप लॉस हो गया हिट, आपका हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस था, स्टॉप लॉस हिट हो गया, राइट, या हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस था या नाइन्टी पॉइंट का था, जो भी स्टॉप लॉस हिट हो गया। कल जितना कमाया था उससे बड़ा नुकसान खा लिया। हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस का मतलब चार लॉट में दस हज़ार रुपये, पाँच रुपये, पाँच हज़ार कल कमाया था, दस हज़ार आपके तो हवाइयाँ उड़ गए, आपके तो सिर पे तोते उड़ रहे हैं, आपके शकल में बारह बज गई है। आप कहते हैं ये बेकार काम है। अभी तुरंत एक सेकंड में चेंज, जिस काम को कल आप बहुत बढ़िया कह रहे थे, तारीफें करते नहीं थक रहे थे उस काम की, रात को सपने भी आ रहे थे कि मैंने दस बैंक निफ्टी उठाऊंगा, ऐसे ऐसे करूंगा, इतने पॉइंट में निकालूंगा, इतने पैसे एक महीने में इतने पैसे बनेंगे, फिर इसमें मैं आईफोन ले लूँगा, आई मैक प्रो ले लूँगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, पूरा कैलकुलेशन फिट था। दूसरे दिन दस हज़ार का लॉस, आपका सारा कुछ काम खत्म।
थर्ड डे आप मार्केट में आते हो, बैंक निफ्टी में ट्रेड जरूर करते हो, लेकिन सिर्फ एक लॉट से डर के मारे। इतना डर हावी होता है कि एक लॉट आप लेते हो कि नहीं अब एक एक लॉट से काम करना है भाई, एक लॉट से काम करते हो, प्रॉफिट आ जाता है, और प्रॉफिट भी आप आज बड़ा नहीं ले पाओगे। क्यों? क्योंकि आपके मन में पता है आपको कि कल क्या हुआ था, एक बार प्रॉफिट में आया था और फिर लॉस में चला गया, हमारा स्टॉप लॉस हिट गया। अभी 20 पॉइंट ऊपर जाएगा बैंक निफ्टी ना, आप फट से एग्जिट कर दोगे, फट से एग्जिट करोगे, 20 पॉइंट ऊपर जाएगा, एग्जिट करोगे, कितना पैसा कमाया, पाँच सौ रुपये कमाया। कल दस हज़ार गवाया था, पाँच हज़ार परसों प्रॉफिट किया था, पाँच सौ गए, अल्टीमेटली साढ़े चार हज़ार लॉस में हो। थर्ड डे फिर किया किया, फिर थोड़ा सा हौसला आया, दो लॉट से किया, फिर छोटा सा प्रॉफिट लिया, कभी फिर लॉस होने लग गया तो नहीं यार अब ऐसे करते हैं। फिर आपने फोर्थ डे में काम किया, फोर्थ डे में दो लॉट से काम किया, समझ लो एग्जांपल, या तीन लॉट से काम किया, थोड़ा सा मोटिवेशन बना है तो मार्केट में क्या हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया मार्केट और नीचे आने लग गया, नीचे आने लग गया, यहाँ पे आ गया, आपके स्टॉप लॉस के पास जा रहा है, आपको डर लग रहा है, नहीं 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 ऐसे करते हैं, रेट टू रेट आ जाएगा अभी तो एग्जिट कर, थोड़ा सा और देखते हैं, थोड़ा सा और देखने के चक्कर में आज बड़ा लॉस ले लिया और मार्केट से हो गए आउट। मनी मैनेजमेंट आपको ये सब चीज़ें, ये पूरा जो वृत्तांत मैंने ये जो कहानी बताया, अगर आप इस चीज़ को रिलेट कर रहे हो नीचे कमेंट करो। पॉइंट नंबर थ्री है, अगर आपको लग रहा है कि पॉइंट नंबर थ्री आपके साथ होता है, जरूर कमेंट करना। अपनी गलती को अगर एक्सेप्ट करते हो, अपनी गलती को अगर मानते हो, तो भाई कहा जाता है कि आप उसको रियलाइज़ कर रहे हो, उसमें सुधार आएगा। लेकिन जब आप अपनी गलती को नहीं मानते हो ना, जब आप ब्लेम किसी और पे ठोकते हो कि मार्केट गलत था, ऑपरेटर ख़राब था, ये हो गया वो हो गया, उस दिन आप अपनी गलती को ओवरकम करते हो और वो गलती लगातार करते लगातार करते चले जाते हो। मैं एक वीडियो बनाने को सोच रहा हूँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा, उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलेंगी, ठीक है ना। तो अभी अब मनी मैनेजमेंट क्या हेल्प करेगा? मनी मैनेजमेंट का मतलब आपके अकाउंट में बीस हज़ार रुपये है, एग्जाम्पल पच्चीस हज़ार रुपये से आपने trading स्टार्ट किया, ट्वेंटी फाइव के से आपने डिसाइड किया कि पूरा एक महीना मुझे वन मंथ वन लॉट से काम करना है, वन लॉट से, राइट, वन लॉट से वन मंथ काम करना है। अब एक दिन भी आपको लॉट साइज नहीं बढ़ाना है, चाहे कुछ भी हो जाए। होगा क्या, एक एक लॉट में आपका स्टॉप लॉस समझ लो पचास पॉइंट का है, एक एक लॉट में तीन दिन आपको नुकसान लग गया, राइट, आपको डेढ़ सौ पॉइंट का लॉस लग गया, डेढ़ सौ पॉइंट का तीन दिन आपको लॉस लगा एक एक लॉट में, एंड दो दिन आप प्रॉफिटेबल हो गए। आपका जो टारगेट था वो हंड्रेड पॉइंट का था, टू हंड्रेड पॉइंट आपने गेन कर लिया। अल्टीमेटली आप वीक में फाइव फिफ्टी पॉइंट का प्रॉफिट कमाया, जो कि साढ़े बारह सौ रुपये एक सप्ताह में आपने कमा लिया। पच्चीस हज़ार रुपये लगा के साढ़े बारह सौ रुपये एक वीक में आपने कमाया। इट्स गुड और बैड?
बहुत बढ़िया, मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया। जैसे जैसे आपका कैल-, आपका कैपिटल बढ़ा है वैसे वैसे आपने लॉट बढ़ाया है। 1 लाख है, आपको पता है आप 3 लॉट से ज़्यादा नहीं लोगे, जो मर्जी हो जाए, आंधी आ जाए, लोग कहते हैं कि 5 लाख परसेंट रिपोर्ट सही है, नहीं, 3 लॉट से ज़्यादा नहीं लेंगे। कई लोग होते हैं लॉट को डिफाइन करते हैं, कई लोग होते हैं मनी को डिफाइन करते हैं। अभी देखिए इसका, इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है। जब आप स्टॉक को, प्रीमियम को इन द मनी में खरीद रहे हैं, ये आपको कोई नहीं बताएगा, मेरा बिलीव कीजिए। ये टॉपिक अगर आप सुन रहे हो ना तो आप बहुत कुछ सीख जाओगे। जब आप एक प्रीमियम को इन द मनी में खरीदते हैं, इन आईटीएम, उसका डेल्टा क्या होता है? 0.5। कंपेयरली आपका स्टॉप लॉस जो होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, है ना, थोड़ा सा बड़ा होता है। क्यों? क्योंकि मूवमेंट ज़्यादा है, बैंक निफ्टी के साथ मूवमेंट ज़्यादा करेगा, स्टॉप लॉस बड़ा होता है। लेकिन जब आप आउट द मनी में करते हो ओटीएम में, तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस छोटा होता है। जब आप आईटीएम में करते हो तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा और बड़ा लगाना पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि मोमेंटम ज़्यादा है, प्रॉफिट भी बड़ा होगा, लॉस भी बड़ा होगा। तो कई सारे लोग, हमारे कई स्टूडेंट्स हैं, मैंने उनको सिखाया है कि आपके पास 1 लाख रुपए है, 1 लाख रुपीस, आप उसमें परसेंटेज डिफाइन कर दो कि अपने 1 लाख रुपीस का 20% में का मैं trading करूंगा। 20,000 का आपको माल लेना है, 20,000 का माल लेना है, चाहे जो मर्जी हो जाए, इस 20,000 में से ही आपको लॉस करना है। आपके पास 1 लाख रुपए है, आपने 20,000, अब देखो, अब इसमें लॉट साइज का काम खत्म हो गया। अगर लॉट का प्रीमियम 30 रुपीज़ का है, एग्जाम्पल 30 रुपीज़ का है, तो एक लॉट खरीदने में कितना लगेगा? 30 इंटू ट्वेंटी फाइव, साढ़े सात सौ रुपया, सेवन फिफ्टी रुपीज़ आपको एक लॉट में इन्वेस्टमेंट लग रहा है। आपको 20,000 लगाना है, आप कैलकुलेट कर लो उसके हिसाब से। 20,000 नहीं लगाना, 10,000 से करना है, 10,000 से करो, आप उसका कैलकुलेट कर लो कितने लॉट आपके आएंगे। अब इसी का प्रीमियम अगर 100 रुपीज़ है तो कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है मेरे दोस्त, इंटू ट्वेंटी फाइव, हाँ हंड्रेड रुपीज़ है, सॉरी ये 1000 लिख दिया मैं, 100 रुपीज़ है, कितना हो गया 2500 रुपये। ढाई हज़ार आपका एक लॉट में हो रहा है। आपने कसम खाया है कि हम 10,000 रुपये से ज़्यादा नहीं लगाएंगे एक दिन में, तो ढाई हज़ार रुपये आपको 4 लॉट लेना है, राइट, 4 लॉट लेना है। उसका प्रीमियम का कितना परसेंट आप उड़ाओगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। 4 लॉट लेना है, 25,000 आपने लगाया, उस 25,000 में से कितना आपने गंवाना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। दस हज़ार रुपये, आ, दस हज़ार रुपये लगाया, 10,000 में से आपको कितना गंवाना है वो आप पर डिपेंड करता है कि आपने, आपका रूल्स क्या है, वो आगे हम आएंगे और भी आगे चीज़ें हैं जो कि, आ, आर पी टी है और हिट रेट है, सारा कुछ मैं बताऊंगा आगे, ठीक है। ये चीज़ें हैं मनी मैनेजमेंट से जुड़ी हुई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको डिफाइन करना है। मेरा जो मानना है, मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई फंडिंग को ध्यान में रखो, पैसे को ध्यान में रखो। प्रीमियम कम होता है, प्रीमियम ज़्यादा होता है, आपको इतना पैसा लगाना है, इतना परसेंटेज निकालना है। जब हम परसेंटेज में गेम खेलने लग जाते हैं ना तो हम बड़े प्लेयर बन जाते हैं। आपका स्टॉप लॉस इत-, इतने परसेंट का स्टॉप लॉस है, प्रीमियम को गोली मारो, 10 का भी हो सकता है, 5 का भी हो सकता है, 100 का भी हो सकता है, 1000 का भी प्रीमियम हो सकता है। इन द मनी में करें तो 1000 का भी प्रीमियम हो सकता है। आपका स्टॉप लॉस जब परसेंटेज में लगेगा ना तो आपको मजा आएगा काम करने में मेरे भाई।
अभी मैं होप कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोग इसको नोट डाउन कर रहे हो और ज़रूर करना और अपने trading लाइफ में इंप्लीमेंट करना, बहुत पैसा बनेगा। ये था मनी मैनेजमेंट। अगर आपका मनी मैनेजमेंट स्ट्रांग है तो आप कभी भी मार्केट में Loss नहीं कर सकते हो। जब आप इरेगुलर रहते हो ना, जब मार्केट में आपके पास कोई रूल्स नहीं रहता है, कोई आपके पास बुक नहीं रहता है, कोई आपके पास नोट्स नहीं होते हैं, कोई आप अपना डेली नोट्स नहीं लिखते हो, अपने इमोशंस नहीं राइट करते हो, तब तक आप बड़े नहीं बन सकते, राइट। ये थोड़ा सा लंबा खींचा गया टॉपिक, बट ज़रूरी है, है ना, क्योंकि यहाँ पे मैं चाहता हूँ यूट्यूब पे ऐसी वीडियो कहीं ना हो जो मैं वीडियो आपको दे रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया अपना money management. And next topic क्या होगा हमारा? नेक्स्ट टॉपिक अभी आ, मैं ऐसे कर सकता हूँ, फोर्थ नंबर ये हमारा होगा write your emotions. Write your emotions. आपने सुना है कभी ऐसा बात कि अपने इमोशंस को लिख दो? बिल्कुल सही कह रहे हैं। डायरी लगा लिया, रजिस्टर लगा लिया, कुछ भी लगा लिया, नोटबुक लगा लिया, रफ रफ का कॉपी लगा लिया, ए फोर के पेजेस पे स्टेपल करके लगा लिया, ऊपर में डेट डाल दिया, trading करते वक्त उसको लेके बैठ गए, ठीक है। आपने डायरी लगाया है, आपने पेज लगाया है, ऊपर डेट डाल दिया और trading के टाइम पे बैठ गए। भाई ये trading है, सो के, लेट के, ओढ़ के और टीवी देखते हुए नहीं होगा। प्रॉपर सेटअप होना चाहिए अगर फुल डे ट्रेडर बनना चाहते हो। मैं फुल डे trading कर रहा हूं, अगर फुल डे ट्रेडर बनना चाहते हो तो प्रॉपर आपको रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे, इसको बिजनेस समझना पड़ेगा। जैसे दुकानदारी करते हो ना, जोत बत्ती करते हो, धूप जलाते हो, या आपका कोई भी है रिलीजियस आप बिलोंग करते हो, आप प्रेयर करते हो, आप नमाज पढ़ते हो, सेम डिक्टो आपको अपने इस बिजनेस के साथ भी करना। आपका लैपटॉप आपका ये जैसे कंडा जैसे तराजू होता है ना, तराजू को मत्था टेकते हो, वैसे आपका लैपटॉप आपका तराजू है, चार्ट को मत्था टेका करो। ये मजाक नहीं कर रहा हूँ, सीरियस बात है। तो अभी यहाँ पे हम अपने इमोशंस को, हमने trading में ट्रेड ले लिया, हर ट्रेड लिया, सामने लिख दिया इतने बज के इतने मिनट पे मैंने इतने रुपए पे बैंक निफ्टी लिया, ये हमारा सेटअप बन रहा था। जरूर लिखना है रीज़न क्या बना। अगर रीज़न नहीं लिखोगे तो दूसरे दिन उसको एनालाइज कैसे करोगे कि लास्ट डे हमने कौन सी गलती की थी, अगर हमारा स्टॉप Loss लगा था या हमारा प्रॉफिट हुआ था। तो रीज़न लिखना, ये रीज़न बना, पाँच मिनट भी नहीं लगता यार, एक मिनट भी नहीं लगता, फटाफट फटाफट अपनी टूटी फूटी राइटिंग में लिख दिया, ये रीज़न बना, हिंदी में, इंग्लिश में, पंजाबी में, उर्दू में, जो समझ में आ रहा है लिख दो, लिख दिया। किसी को परीक्षा में थोड़ी दिखाना है कि ये मेरा जर्नल है, ये मेरा ये है, ये मेरा मैंने लिखा है, है ना। तो लिख दिया हमने। एक घंटे के बाद क्या सिनेरियो बन रहा है, पाँच मिनट के बाद क्या सिनेरियो बन रहा है, टाइम डाला। एक घंटे के बाद आपके माइंड में क्या चल रहा है, मुझे डर लग रहा है, मेरी हार्ट बीट बढ़ रही है, प्राइस इतना आ गया है, इतने देर से इतनी इस रेंज में घूम रहा है प्राइस, क्या करूं इसका समझ में नहीं आ रहा मुझे, एग्जिट करने को सोच रहा हूँ। जो भी आपके इमोशंस वेट कर रहे हैं, आपका इमोशन जो कह रहा है वो आप वहाँ पे अपने इमोशंस लिख दो।
भाई मैं इस तरह से प्रॉफिटेबल हुआ हूँ। इस जो चीज़ें मैं किया हूँ ना वो चीज़ें आपको बता रहा हूँ बस। पता नहीं कितने कितने कापियाँ मेरे जब जब भी मैं कर, पढ़ता, trading करता हूँ, अभी भी जब मैं लाइव में भी होता हूँ ना, मेरे सामने पेंसिल और कॉपी पड़ा तो पता नहीं कितनी डायरिया कितने पेपर में भर गए हैं, है ना। तो इस तरह से आपको अपने इमोशंस को राइट करना है। अब रात को अपने इमोशंस को रीड करना है, आपको प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। दूसरे दिन जब आप ट्रेड करोगे ना, आपको अपने आप पता लगेगा कल मेरे लॉस का रीज़न क्या था और ये गलती आज नहीं करना है, ये गलती आज नहीं करना है। आप पाँच दिन पहले का भी पेज पलट के मार्केट को देख सकते हो, पाँच दिन पहले मार्केट ने क्या किया था, पाँच दिन पहले मेरे माइंड ने क्या सोचा था, आपने पाँच दिन पहले क्या किया था। आपको जीरोधा के कंसोल में जाके या किसी वेबसाइट के कंसोल में, किसी ब्रोकर के कंसोल में जाके आपको अपना पीएनएल नहीं देखना है। आपका बुक, आपका डायरी ही आपका पीएनएल है, वही आपका रिपोर्ट देगा। साथ में इमोशंस के साथ आपने सोचा क्या था इतने बज के इतने मिनट में जब आपने ट्रेड लिया तो आपने सोचा क्या था यहाँ पे। अभी आ, होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी और आप इसको अप्लीकेबल करके प्रॉफिटेबल बनोगे, है ना। ये मुझे पता है 95% बंदे इसको दो मिनट तीन मिनट वीडियो को देख के चले गए हैं, लेकिन अगर आप यहाँ तक पहुँचे हो तो मेरा बिलीव कीजिए आप में वो दम, आप में वो जोश, आप में वो पावर है कि आप इस trading की जर्नी में आगे जा सकते हो। यार trading से पैसे लोग कमा रहे हैं, trading से पैसे लोग बना रहे हैं। ऐसा नहीं है कि trading एक बकवास की चीज़ें हैं, इससे पैसे नहीं बनते हैं। आपको यूट्यूब पर बहुत सारी हस्तियां मिल जाएंगी, आपको चीज़ें मिल जाएंगी सामने। मैं भी प्रॉफिटेबल हूँ आज तक। बहुत सारे लोग जो हैं अपना पी एन एल शो करते हैं मार्केट में, स्टॉक यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे। लोग कर रहे हैं, वो कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं, राइट। फिफ्थ क्या है? फिफ्थ पॉइंट है हमारा no over trading. Fifth point हमारा है नो ओवर trading. ये क्या चीज़ है, ये क्या बला है नो ओवर trading? बताता हूँ बताता हूँ। आपका एक रूल बुक है, आपने अपने दीवार पे लिख दिया है in one day I will do only two trades, या मैं एक दिन में तीन ट्रेड लूंगा, ये एक दिन में चार ट्रेड लूंगा। जो आपको एक एक लोग होते हैं ना, एक एक दिन में पचास पचास ट्रेड लेते हैं। क्या क्यों लेते हैं? बैंक निफ्टी यहाँ से एक ब्रेकआउट दिया, पाँच पॉइंट खाया, सौ रुपये बनाया, निकल गए। अरे नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं करना है। पाँच पाँच पॉइंट पाँच बार खाओगे, एक दिन में सौ पॉइंट एक साथ दे के जाओगे। आपको बढ़िया ट्रेड लेना है, परफेक्ट ट्रेड लेना है, बड़े प्रॉफिट निकालने हैं। छोटे छोटे प्रॉफिट के चक्कर में नहीं बनेगा भाई। मैं कभी भी छोटे प्रॉफिट के मैं क्यों मेरे लाइफ में लोग बोर होते हैं, क्यों मेरे लाइफ में लोग कहते हैं कि यार क्या है यार trading ही नहीं देता है, क्यों? यही तो रीज़न है। मैं लोगों को प्रॉफिटेबल बनाना चाहते हैं लोग चाहता हूं, और लोग क्या करते हैं, शॉर्ट में पैसा कमा के, शॉर्ट टाइम में पैसा कमा के तुरंत पैसा कमा के नुकसान करवाना चाहते हैं। एक आम का पेड़ लगाया, उस आम के पेड़ को थप्पड़ मार मार के बोलूँगा फल दे फल दे फल दे, वो नहीं देगा। वो दस साल पंद्रह साल के बाद ही फल देगा। आपका बच्चा, आपके घर में बेबी आया, उस बेबी को आपने पढ़ाया लिखाया, इतना कुछ बनाया, अभी पता कुछ नहीं है कि वो आपको थप्पड़ मार के, आपको धक्का मार के घर से बाहर निकाल देगा या क्या होगा, लेकिन हम उसके ऊपर एफर्ट डाल रहे हैं, उसके ऊपर अच्छी चीज़ें कर रहे हैं। मेरा बेटा है, मैं उसको अच्छी चीज़ें सिखा रहा हूँ, एफर्ट डाल रहा हूँ, मुझे कुछ खुद नहीं पता कि फ्यूचर क्या होगा। फ्यूचर में वो हमें घर से बाहर निकाल देगा या हम उसे घर से बाहर निकाल देंगे, हमें नहीं पता, लेकिन हम चीज़ें कर रहे हैं। तो ये प्रॉफिट कमाने के लिए यार शॉर्ट में क्यों करते हो? फटाफट फटा एक दिन पूरा दिन बैठो, अगर प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रहे हो तो ना सही, सेटअप नहीं बन रहा है ना सही, लेकिन आपका एक रूल होना चाहिए, आपका एक trading का सेटअप होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपको किस trading पे, किस सेटअप पे ट्रेड लेना है, क्या मार्केट में सिनेरियो बनेगा तो आप ट्रेड लोगे, अगर वो सिनेरियो नहीं बनता है तो हम trading नहीं करेंगे। आज कम ट्रेड करो, अच्छे पॉइंट्स निकालो, बड़ा करो, मज़ा आएगा। छोटे छोटे टार, टारगेट्स लोगे, पाँच पॉइंट, दस पॉइंट, बीस पॉइंट, एक दिन जाएगा ना जब इतना बड़ा जाएगा कि trading नहीं छोड़ दिया तो नाम बदल दूंगा अपना। छोटे छोटे प्रॉफिट्स लेना बंद करो, ओवर trading करना बंद करो। यही ओवर trading है कि छोटे छोटे प्रॉफिट्स ले लेके बीस लॉट, पचास लॉट, पचास बार trading कर लिया, बीस बार trading कर लिया। आपने मैक्सिमम कितनी बार trading किया है आप खुद अपने माइंड में सोचो कि कोई दिन ऐसा आया होगा कि दो दो पॉइंट तीन तीन पॉइंट में आपने स्टॉप लॉस लगाया होगा, दो दो पॉइंट तीन तीन पॉइंट में आपने प्रॉफिट बुक किया होगा, राइट। और मेरे भाई ये जो मैं चीज़ें बोल रहा हूँ ना, मैं broking इंडस्ट्रीज़ में चार साल जॉब किया हूँ, टॉप की कंपनीज, मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ मैं काम किया हूँ। कार्वी स्टॉक broking टॉप की कंपनी थी, आज डिफ़ॉल्ट हो चुकी है। Angel Broking, शेयर खान, इन सब broking के साथ काम किया हूँ। हमारे बड़े बड़े ट्रेडर्स क्लाइंट थे। हमें एक trading का, ट्रेडर का माइंडसेट का पता है, क्योंकि उनके पी एन एल मेंटेन करना होता था हमें, उनको स्टेटमेंट, उनके उनके पी एन एल डेली का trading देखना, हमें सब पता है कि एक बंदा किस हद तक सोच सकता है, एक ट्रेडर बंदा किस हद तक सोच सकता है, हमें पता है। मुझे माइंड देखिए, psychology अगर पढ़ना है ना आपको, अगर आपको चार्ट को पढ़ना है तो आप सामने वाला जो आपका अपॉइंटेड, जैसे आप बायर हो तो सेलर, उस सेलर का अगर आप psychology पढ़ लेते हो, उस सेलर का अगर आप माइंड पढ़ लेते हो तो आप पैसा कमा जाओगे। और मुझे ट्रेडर्स की माइंडसेट का पता है मेरे भाई, मुझे पता है कि लोग कितना सोच सकते हैं, कितने पानी में। तो आज से ओवर trading अभी से बंद, मौका मिलेगा ट्रेड करेंगे, मौका नहीं मिलेगा ट्रेड नहीं करेंगे। पूरे हफ्ते में दो सही से मौके मिल गए ना, बैंक निफ्टी में पाँच सौ पॉइंट निकाल सकते हो, पाँच सौ पॉइंट। बस सही मौके की तलाश, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके, मैंने स्टॉप लॉस वाले सेक्शन में ये ऐड नहीं किया, trail your stop loss and get big profits, तो मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ इसको।
ठीक है ना। यहाँ पे ओवर trading में ही ऐड कर रहा हूँ कि स्टॉप लॉस जब आप लगाते हो तो अपने स्टॉप लॉस को, जब आपका ट्रेड आपके फेवर में जा रहा है ना, तो प्रॉफिट बुक करने की जल्दबाजी मत करना मेरे भाई। प्रॉफिट बुक करने की जल्दबाजी करोगे तो बड़े प्रॉफिट्स कभी नहीं बना पाओगे, कभी नहीं। क्या आपने कभी एक लॉट से आठ हज़ार रुपये का प्रॉफिट कमाया है, दस हज़ार का प्रॉफिट कमाया है? हमारे क्लाइंटों ने कमाया है, हमारे स्टूडेंट्स ने कमाया है स्टॉप लॉस को ट्रेल कर करके। हमें नहीं पता मार्केट कब हमें बड़ा मूव देते, कब बैंक निफ्टी हज़ार पॉइंट में मूव कर जाए और हमें बड़ा पैसा मिल जाए। क्या मार्केट कभी हज़ार पॉइंट में मूव नहीं करता? बैंक निफ्टी का अगर मैं चार्ट लगाऊं और वन डे का कैंडल लगाऊं तो आपको कई दिन ऐसे मिलने वाले हैं जहां मार्केट ने बड़े-बड़े पॉइंट्स दिए हैं, बड़े-बड़े पॉइंट्स निकाले हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे चार्ट में, ध्यान से देखो, ये देखो ये कितने पॉइंट का है, ये अगर आप देखोगे इसको कितने पॉइंट है, बारह सौ पॉइंट एक दिन में मेरे भाई, मई मंथ में, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, बारह सौ पॉइंट एक दिन में मूव किया है। यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो गिरा है, कितना, कितना पॉइंट गिरा है, ये देखो एक दिन का कैंडल है ये, ये देखो मेरे भाई बारह सौ पॉइंट, हज़ार हज़ार पॉइंट में बैंक निफ्टी को मूव करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, दो दो हज़ार पॉइंट बैंक निफ्टी मूव करता है। और ये अभी मार्केट में हमें रेंज छोटा होता हुआ नजर आ गया है, लेकिन ना मार्केट सारी ज़िंदगी ऐसी नहीं रहने वाली है, फिर से वो अपनी असली औकात पे आएगी, फिर से वो लोगों को पैसे देना शुरू करेगी। और जब आपके आदत अच्छे होंगे तो आप ज़रूर पैसा बनाओगे। इसलिए बड़े प्रॉफिट निकालने की कोशिश करो, अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करो, मार्केट में डेफिनेटली आप प्रॉफिटेबल होंगे, राइट। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो कि सिक्स नंबर है, आरटीपी और हिट रेट। आरटीपी क्या है? रिस्क पर ट्रेड। आपका रिस्क पर ट्रेड आपको पता होना चाहिए, एक ट्रेड में आपका कितना रिस्क होगा। मनी मैनेजमेंट के ऊपर ही आ गया है ये बात, ये आपको पता रहना चाहिए। मनी मैनेजमेंट हमने पहले कवर किया है, बार बार वीडियो को देख लेना, नहीं समझ में आ रहा है ना, भूल गए कोई बात नहीं, वीडियो को फिर से देख लेना, आपको फ्री में दे रहा हूँ वीडियो। कोई इतना बड़ा वीडियो पूरे यूट्यूब पे देख लो कि ट्रेडिंग रूल के ऊपर इतना बड़ा वीडियो आपको मिल जाए। भाई वीडियो बड़ा है इसलिए आपके लिए बढ़िया है, ये पेड वीडियो है। अगर ये आप फ्री में देख रहे हो ना तो आप खुशकिस्मत हो। ये जो वीडियो है ना वो पेड वीडियो है, लोगों ने तीन हज़ार रुपये दिए हैं इस वीडियो के लिए, लोगों ने तीन हज़ार रुपये दिए हैं हमारे कोर्सेज के लिए, उनके लिए ये वीडियो बनाया गया है। आपको फ्री में अगर मिल गया है तो वेल एंड गुड है। तो रिस्क पर ट्रेड यहाँ पे और हिट रेट, आपको रिस्क पर ट्रेड अपना ध्यान में रखना है कि एक ट्रेड में आप कितना मैक्सिमम रिस्क लोगे। ये मनी मैनेजमेंट वाले में डिटेल में समझाया गया है, इस पे हम डिटेल में नहीं जाएंगे, बस ये ध्यान रखिए सामने आपका लिखा होना चाहिए। जिस तरह से लॉस पर डे है उस तरह से रिस्क पर ट्रेड होना चाहिए। वो कैसे, एक दिन में कितने ट्रेड लोगे divided by loss per day, right. Loss per day thousand rupees, एक दिन में दो ट्रेड लेना है, मतलब पर अपना आरटीपी कितना निकला फाइव हंड्रेड रुपीज़, फिक्स होना चाहिए। हिट रेट, आपको अपनी एक्यूरेसी पता करना है, आपका हिट रेट क्या है।
अगर आपसे कोई पूछा what is your hit rate, आप क्या बोलोगे? आपको पता ही नहीं हो, ले लेते प्रॉफिटेबल है, बस बन जाता है, दाल रोटी चल रही है, कभी कभी चिकन मिल जाता है। अरे नहीं ना, प्रोफेशनल हो, आपको पता होना चाहिए seventy percent, sixty percent, eighty percent. भाई हंड्रेड परसेंट कोई नहीं होता, नाइन्टी परसेंट कोई नहीं होता, एट्टी परसेंट कोई नहीं होता, कोई कोई होगा। लेकिन अगर आप सेवेंटी परसेंट भी प्रॉफिटेबल हो जाते हो ना, अगर आपकी एक्यूरेसी सेवेंटी परसेंट भी हो जाती है ना, तब भी आप प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। मैंने पचास परसेंट की एक्यूरेसी, मेरी एक्यूरेसी एक टाइम पे पचास परसेंट की थी और पचास परसेंट में भी मैं प्रॉफिटेबल था। क्यों? मैंने दस ट्रेड लिए, दस में से मेरे पाँच में लॉसेस हो गए। जो मेरे लॉसेस थे ना वो बैंक निफ्टी में तीस तीस पॉइंट के थे, मतलब डेढ़ सौ पॉइंट। जो मेरा प्रॉफिट था ना, किसी में सौ पॉइंट, किसी में सत्तर, किसी में पाँच, पाँच, पचास, और एक में तो मेरे को साढ़े तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था बैंक निफ्टी में, स्टॉप लॉस को ट्रेल कर करके। मैं कहता हूँ चालीस परसेंट की एक्यूरेसी वाले भी प्रॉफिट में हो जाते हैं अगर उनको मैनेजमेंट सही है उनका। तो अपने हिट रेट को, अपने आर पी टी को फाइंड कीजिए, लिखिए, फिक्स करिए अपने डेली लॉसेस को, ठीक है ना। ये च-, ये चीज़ों को आप ध्यान में रखिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या होगा? नेक्स्ट पॉइंट हमारा थोड़ा सा मिक्सअप करूंगा मैं। एक तो इमोशंस के ऊपर, देखिए पूरे वीडियो में ही इमोशंस के ऊपर ज़्यादा बात है। ये जब आप रूल्स फॉलो कर लेते हो ना, तो आपके इमोशंस अपने आप, आपका माइंडसेट अपने आप कंट्रोल हो जाता है। कहते हैं किसी भी चीज़ को अगर आप 22 डेज लगातार करते हो, 22 डेज लगातार करते हो तो आपकी आदत बन जाती है। ये trading के लैंग्वेज में मैं कह रहा हूँ, 22 डेज एक महीना का है। एक महीना अगर लगातार करते हो तो आदत बनती है, लेकिन हमारे पास तो 22 डेज है, तो हम 22 डेज ही करेंगे। 22 डेज, 22 डेज अगर हम अपने एक रूल को फॉलो करते हो वो आपकी आदत, अगर 22 डेज आप लगातार प्रॉफिटेबल हो जाते हो, रोज तो प्रॉफिट नहीं हो सकता, end of the month profitable हो जाते हो, तो बिलीव कीजिए आप लॉन्ग लाइफ प्रॉफिटेबल रहने वाले हो। डेली ट्रेड मत कीजिए, डोंट डू डेली ट्रेड. ऐसा नहीं है कि डेली ट्रेड नहीं करने का मतलब कि कसम खा लिया डेली ट्रेड नहीं करना। अगर आपको डेली सेटअप नहीं मिलता है तो डेली ट्रेड नहीं करना। मतलब डेली ये रूल नहीं है कि डेली ट्रेड करना ही करना, जो मर्जी हो जाए, बाजार एकदम साइडवेज है, हम ऑप्शन सेलिंग नहीं करते हैं, ऑप्शन बाइंग करते हैं, कोई हमें स्टॉक नहीं मिल रहा है, ठीक है ना। ये trading जरूरी नहीं है। trading का रूल सिर्फ ऑप्शन सेलर ऑप्शन बायर के लिए ही अप्लीकेबल होगा। ये स्टॉक में जो ट्रेड करते हैं उनके लिए भी अप्लीकेबल है, है ना। तो अगर आपको स्टॉक नहीं मिल रहे हैं, आपको ट्रेड नहीं मिल रहा है, तो आप उस दिन को अवॉइड कीजिए यार, चिल मारिए, बाजार को देखिए, एंजॉय कीजिए, अपने नोट्स बनाइए, बाजार से एक्सपीरियंस लीजिए। लेकिन जिस दिन trading नहीं किया उस दिन भी इमोशंस को लिखना है कि आज trading करने का बहुत मन कर रहा था लेकिन किया नहीं मैंने, अपने इमोशंस को मैंने कंट्रोल किया, ठीक है ना, अपनी वो इमोशंस वाली डायरी में, राइट। डेली ट्रेड मत कीजिए, और जब आपको मार्केट ओपन होते ही आप ट्रेड मत कीजिए। एकदम चुल मची हुई है, आग लगी है, लाइव में मैं आता हूँ ना, आठ बज के चालीस मिनट होता है, आज क्या करें, कॉल या पुट, बस एक बार बता दो कॉल या पुट, एक बार बता दो बस, प्लीज़ बता दो कॉल या पुट। अरे यार क्या है, मार्केट के सिनेरियो को समझिए, रूल बना लीजिए कि 15 मिनट स्टार्टिंग के मार्केट को देखना है, 10 मिनट स्टार्टिंग के मार्केट को देखना है। जब कोई बड़ा न्यूज़ है आपके पास पता है 100% श्योर हो साला कि मार्केट टूटना ही टूटना है, इतना बड़ा न्यूज़ आया तो पुट लेके बैठ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है ना। जैसे बजट वाला दिन कुछ अच्छा गया, हमें पता है बजट के दूसरे दिन साला मार्केट बढ़ना ही बढ़ना, बजट वाले दिन तो ऐसे मार्केट खुला ही रहता है, बट आपको पता है मार्केट बढ़ना ही बढ़ना है, एकदम गारंटेड है, पुट लेके बैठ गए, शॉर्ट करके बैठ गए, है ना, कॉल शॉर्ट करके बैठ गए। इवेंट वाले दिन में ज़्यादातर तो शॉर्ट ही करके बैठना चाहिए, ठीक है ना। चीज़ें, ये सब चीज़ें को आप ध्यान में रखिए, आप ज़रूर प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। मार्केट खुलने के साथ साथ में ट्रेड मत कीजिए, अपनी स्ट्रेटजीज़ को बनाइए। सैटरडे संडे क्या करना है, सैटरडे संडे आपको अपनी इमोशन वाली डायरी खोलनी है और मार्केट पूरे वीक में किस तरह से मूव किया उससे कंपेयर करके एक स्ट्रेटजी अपनी खुद की बनानी है। खुद की ओन स्ट्रेटजी होनी चाहिए, है ना, खुद की ओन स्ट्रेटजी होनी चाहिए। अगर आपके पास खुद की स्ट्रेटजी रहेगी तो आप बाजार में प्रॉफिटेबल का होने से आपको कोई माई का लाल नहीं रुक पाता पाएगा। स्ट्रेटजी कैसे बनाओगे समझ लीजिए आपने 15 मिनट कुछ भी कर सकते हैं यार, मैंने 10 मिनट वाली बनाई थी ना, कुछ भी कर सकते हैं। 15 मिनट का कैंडल लगाया, कोई इंडिकेटर का कंबाइन कर दिया, कुछ भी कर दिया, कोशिश करने से सब कुछ होता है। बल्ब कैसे बनाएंगे, एडिशन को कोई नहीं बताया था, खुद बनाया था ना उन्होंने। हवाई जहाज हेनरी क्या नाम था उनका, दो भाई हवाई जहाज कहते हो कुर्सी उड़ा देंगे, पंखा उड़ा देंगे, ये उड़ा देंगे, बंदों को भी उड़ा देंगे, सब हंसते थे, उड़ा दिया ना, बल्ब बना दिया ना, कांच से रोशनी पैदा कर दूंगा कहते थे लोग, पागल कहते थे, पागलों ने इतिहास रचा है। अगर आप पागल हो तो ही इतिहास रचते हो। अगर आपके घर वाले आपको देखकर ताना मार रहे हैं कि ये तो पागल हो गया, दिन भर कंप्यूटर में लगा रहता है, दिन भर पता नहीं क्या करता रहता है, तो आप इतिहास रचोगे। जब मैंने वीडियोस बनाने स्टार्ट किए थे, कसम से बाय गॉड मैं कह रहा हूँ, मुझे ना ताने पड़ते थे, ताने। जब मैं यूट्यूब स्टार्ट किया, पहले तो मैं trading करता था, वो वहाँ तक ठीक था, लोगों को लगता था, मेरे घर वालों को लगता था कि ठीक है कोई बात नहीं यार, trading करता है, अगला पैसा कमा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब मैं यूट्यूब पर आया और मैं यूट्यूब की वीडियोस बनाने लग गया, तो अरे भाई घर से गालियाँ पड़ती, मेरी घरवाली कहती क्या दिन भर दिन भर बक बक करते रहते हो, कुछ फ़ायदा है इसका? long term में प्रॉफिटेबल होंगे, short term में नहीं। आज मेरे पास आप लोगों का प्यार है ना, आप लोग मुझे वॉच कर रहे हो ना। एक टाइम पे मेरे चैनल पे 0 सब्सक्राइबर थे, आज हम 50,000 60,000 की फैमिली होने वाले हैं, आज हमारी फैमिली बड़ी हुई है ना। तो ये सब चीज़ें हैं मेरे दोस्त, ये सब चीज़ों को आप फॉलो कीजिए। इतने सारे लास्ट रूल आपको दूंगा। एक और आ, मैं ऐड करना चाहता हूँ लाइन, क्या है इसमें, कल मुझे एक मेरे क्लाइंट का कॉल आया, काफ़ी हमारे नियर डियर हैं, उन्होंने फ़ोन किया, कहा भाई मैं तो इसको फुल टाइम ले लिया हूँ, मुझे trading का रूल का वीडियो दो, मैं इसे फुल टाइम ले लिया हूँ अपने जॉब को छोड़कर, या फिर आप मार्केट में आ गया हूँ फुल टाइम, लेकिन मैं नया हूँ।
नहीं करना है ऐसी गलती। इसी प्रेशर में तो आप Loss लेने वाले हो। आपने जॉब छोड़ दिया, आप मार्केट में फुल टाइम के लिए आ गए, फुल टाइम के लिए, राइट। मेरे पास भी इनकम के सोर्स बहुत ज़्यादा है। इनकम के सोर्स आपके मल्टीपल होने चाहिए। आप जब trading पे डिपेंडेंट हो जाओगे वहीं से आपको नुकसान शुरू, क्योंकि आपको प्रेशर है, बच्चे की फीस भरनी है, घर वाली सब्जी लाने को कह रही है, मम्मी ये लाने को कह रही है, आज प्रॉफिट करना बहुत ज़रूरी है भाई, आज तो बहुत खर्चे हैं, बस काम ख़त्म हुआ। आपके दिमाग पे जिस दिन प्रॉफिट का प्रेशर आ गया ना, उस दिन काम ख़त्म। मार्केट में ट्रेड लेने आए हो, Loss लेने आए हो, अपने इनकम के सोर्सेज को मल्टीपल रखिए मेरे भाई, चाहे जो मर्जी हो, trading से रिलेटेड चीज़ें रखिए और चीज़ें करिए। यूट्यूब है, Instagram पेज है, है ना। और अगर मैं बात करूं तो अकाउंट ओपनिंग है, फ्रीलांसर है, अमेजोन के फ्रीलांसिंग है, अफिलिएट मार्केटिंग है, बहुत सारे काम है। मैंने अपने सोर्सेस, इनकम सोर्सेज को बांट के रखा है कि मेरा एक जगह से अगर इनकम आना बंद हो जाए तो मैं सेकंड ट्राई, सेकंड जगह से आएगा, थर्ड जगह से आएगा। आपके इनकम सोर्स, इनकम सोर्सेज जो है वो मल्टीपल होने चाहिए। तो ऐसे गलती मत करना, अपने जॉब को आप लोग कंटिन्यू रखना जब तक कि आपका हिट रेट आपको पता नहीं लग जाता। कम से कम दो साल तक आपको प्रैक्टिस करना है, दो साल तक आपको प्रॉफिटेबल होना है, एक बड़ा अमाउंट आपको रिजर्व में रखना है कि अगर लगातार, अब जब से ये trading का रूल आया है, मैं पूरा महीना में एवरेज मेरा निकला है Loss, मैंने trading किया, मैं बिल्कुल सच्चाई सबके सामने बोलता हूँ, मुझे कोई झूठ बोलने का आदत नहीं है कि मैं हवा करूँगा। मैं ऑल ऑफ द मंथ में अगर मेरा एवरेज निकालोगे तो मैं Loss में हूँ, तब भी मेरा घर चल रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने trading से प्रॉफिट करके पैसों को बैंक में जोड़ के रखा था। आज वहाँ से मैं बैंक से पैसा निकाल के घर का खर्च कर रहा हूँ। तो पहले प्रॉफिटेबल होइए, एक बड़ा अमाउंट, एक बड़ा कॉर्पस आपके पास होना चाहिए, तभी आप जाके पैसा बना पाओगे, है ना। आगे आपके पास प्रेशर नहीं होगा, आपके कोई दिक्कत नहीं होगा, आप मार्केट में पैसा आराम से बनाओगे। होप आपको वीडियो अच्छा लगा है। लास्ट रूल है कि पूरे रूल्स को फॉलो कीजिए। थैंक यू यार, thanks for watching this video.